हेलो एवरीवन, ead परिवार में स्वागत आप सभी स्टूडेंट का। चलिए तो सभी लोग जल्दी से लाइव बनेंगे मेरे इस दिलचस्प सेशन में। बढ़िया मजेदार सेशन ये होने वाला है और इस सेशन में हम लोग टू द पॉइंट बात करेंगे। चलिए जल्दी से सभी लोग अपना लाइव बनेंगे और यहां पर हमारा उद्देश्य है शॉर्ट में चीजों को रिवाइज करने का। क्या इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं, जब हम थ्योरेटिकली पढ़ते हैं तो मशीन हमारे लिए बहुत भारी भरकम सब्जेक्ट होता है, लगभग 70-80 लेक्चर लग जाते हैं मशीन को कराने में। लेकिन फिर एग्जाम के समय पर एक और तरीका होता है, बड़े कमाल का तरीका होता है, जिसमें हम वहां पर थोड़ा सा टीचर की जिम्मेदारी भी हो जाती है, स्टूडेंट की जिम्मेदारी भी हो जाती है कि जब एग्जाम नजदीक होता है तो हम किस तरीके से चीजों को रिवाइज करें, एक बेस्ट वे में रिवाइज करें ताकि कुछ चीजें छूटे ना और परफेक्टली सब चीजों को हम लोग कर लें। तो चलिए आइए शुरुआत करते हैं मशीन के रिवीजन को, और आपको अंदाजा हो जाएगा कि किस तरीके से हमें रिवीजन करना चाहिए। आपकी बहुत मदद करेगा ये सेशन। तो सभी लोग लाइव बनते रहें, मजेदार तरीके से अपना सेशन को एंजॉय कीजिए। और आप लोगों को बता दूं कि अपने नोट्स में कहीं ना कहीं आप लोगों को अपने नोट्स में जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें दी गई हैं लास्ट वाले पेजेस में इन चीजों को बिल्कुल ऐड करिए। तो देखिए, जब हम मशीन की बात करते हैं तो मशीन हमारे अलग-अलग तरह के सब्जेक्ट, या ये कहें कि मशीन हमारी अलग-अलग तरह की मशीन्स को मिलाकर इस सब्जेक्ट को बनाया गया है। जैसे INDUCTION है, सिंक्रोनस है, डीसी है, ट्रांसफार्मर है, सिंगल फेज INDUCTION है या स्पेशल पर्पज मशीन है। तो इन सब को किस तरह से आपको स्मार्टली रिवीजन करना है बहुत जरूरी हो जाता है। तो एक शुरुआत करते हैं आज हम लोग कि थ्री फेज INDUCTION MOTOR को हम किस तरीके से, किस तरीके से स्मार्ट वे में हम रिवाइज करें। चलिए जी आइए तो शुरुआत करेंगे हम लोग। शुरुआत करते हैं यहां से, शुरुआत करते हैं।
यहां से शुरुआत करते हैं। देखिएगा, मेरी बात को सुनते रहिएगा ध्यान से। क्या रहता है स्टूडेंट, जब हम लोग थ्री फेज INDUCTION MOTOR की शुरुआत करते हैं तो आपको पता है, देखिए कुछ पॉइंट बड़े ही जरूरी हो जाते हैं। ये सेल्फ स्टार्ट MOTOR होता है। क्या रहता है, देखते रहिएगा मेरे साथ साथ चलते चलते कि मैंने शुरुआत कहां से की है और कहां पर बेटा इसको हम लोग खत्म करेंगे। देखिए ये एक सेल्फ स्टार्ट टाइप MOTOR की कैटेगरी में रहता है। अच्छा जी, फिर देखिए ध्यान से ये चल समझना है कि इसमें स्टेटर पर हम थ्री फेज वाइंडिंग करते हैं, स्टेटर पर हम थ्री फेज वाइंडिंग करते हैं और रोटर हम दो तरीके से बनाते हैं। रोटर हम दो तरीके से बनाते हैं, एक होता है स्क्वायरल केज टाइप और एक होता है हमारा स्लिप रिंग टाइप। ओके जी, स्लिप रिंग टाइप में व्यवस्था है बाहर से किसी अन्य रजिस्टर को जोड़ने का। Okay, three phase stator winding generally connected in star, क्योंकि कम इंसुलेशन मटेरियल की आवश्यकता होती है। यहां तक पढ़ने के बाद में आपको देखना यह है कि जो रिजल्टेंट फ्लक्स होता है वो आता है one by one point five phi M बेटा। रिजल्टेंट फ्लक्स जो यहां पर मिलता है one point five phi M, और सिंक्रोनस स्पीड होती है वाई एस बराबर वन ट्वेंटी एफ बाई पी होता है जी। ओके, आरपीएम में ये वो स्पीड होती है जिस पर मैग्नेटिक फ्लक्स रोटेट करता है। कौन सी स्पीड? जिस पे देखिए फ्लक्स रोटेट करता है।
एन यहां पर रोटर स्पीड कहा गया है, क्या रोटर स्पीड कहा गया है बेटा एन। देखिएगा कि INDUCTION को अगर हम इस तरीके से पढ़ते हैं तो कितनी चीजें हम क्लियर करते हैं। ये चीजें होती है अपने दिमाग में एक सिंगल पेज पर पूरी मशीन को ढालना या एक मशीन को INDUCTION MOTOR के बारे में पूरी कहानी को समझना। तो बेटा यहां पर एक शब्द आता है स्लिप, तो स्लिप बराबर में आता है N S minus N upon में एन एस। ये आता है यहां से स्लिप की कहानी। और यहां से रोटर स्पीड एन बराबर में one minus S into N S मिल जाता है बेटा। और दिमाग में रखिएगा स्टूडेंट, दिमाग में रखिएगा कि हमें यहीं पर समझना होता है रोटर फ्रीक्वेंसी की कहानी। तो रोटर फ्रीक्वेंसी एफ आर बराबर में हो जाता है एस इंटू एफ। एफ हमारा क्या है, स्टेटर की फ्रीक्वेंसी। ठीक है, ये चीजें यहां पर हो गई। अब चलिए देखिए आगे बढ़ते हैं, आगे समझते हैं कि और क्या-क्या पॉइंट है जो हमें करने चाहिए और क्या-क्या पॉइंट हो जाते हैं जो जरूरी है। चलिए जी, पहला पॉइंट इधर, फिर अपना इधर आएंगे, फिर अपना इधर चलेंगे, फिर इधर चलेंगे, इधर चलेंगे, इधर चलेंगे, ये चलेंगे, ये चलेंगे। ठीक है, इतनी मेहनत करना है बेटा कि पहली चीज तो सफलता उन्हीं लोगों के पास में आती है, दौड़ते हुए आती है, भागते हुए आती है, जो जम के मेहनत करते हैं। जो आराम करते हैं उनके आसपास कहां से दिखेगी सफलता। देखो, जो हम लोग यहां लिखना शुरू करते हैं, सबसे पहले कहानी है बेटा टॉर्क के लिए। टॉर्क के लिए जो फॉर्मूला बनता है one upon omega S P T H square upon में आर टी एच प्लस में R two dash by S का स्क्वायर प्लस में एक्स टी एच प्लस में एक्स टू डैश का square into R two dash by S. ये हमें मिलता है टॉर्क के लिए बेटा फॉर्मूला।
ठीक है, फिर आगे बढ़िए, देखिए ये हमें टॉर्क के लिए फॉर्मूला मिलता है। फिर चलेंगे एस टी मैक्स क्या मिलता है, मैक्सिमम टॉर्क पर क्या कहानी है। तो मैक्सिमम टॉर्क पर मिलता है R two dash by R T H square plus में एक्स टी एच प्लस में एक्स टू डैश का स्क्वायर। ये तब है जब स्टेटर का इंपिडेंस लिया जाता है। यहीं से टी मैक्सिमम, ये क्या है बेटा, टी एफ एल, यहीं से हमें देखने को मिलता है one upon omega S V T H square, तो यहां आर टी एच प्लस में आर टी एच स्क्वायर प्लस में एक्स टी एच प्लस में एक्स टू डैश का स्क्वायर। ये बेटा हमें मिलते हैं तीन फॉर्मूला। बड़े ही कमाल के तीन चीजें हमें सीखने को मिलती है, तीन फॉर्मूला, और ये फॉर्मूला हमारा बड़े से बड़े एग्जाम में टिक लगाने को आ भी जाता है। तो ये हमने बनाया जी टॉर्क से रिलेटेड कहानी को। तो यहां से ये हो गई कहानी हमारी टॉर्क से रिलेटेड। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। देखिए इसी को थोड़ा आगे बढ़े, हमने कहा कि स्टेटर इंपिडेंस जीरो, स्टेटर इंपिडेंस यदि जीरो माने, स्टेटर इंपिडेंस जीरो। बेटा पूरी जम के मेहनत कीजिए, मैं बता दूं INDUCTION में जितनी चीजें बोर्ड पर बनी होंगी एक भी सवाल कभी भी बाहर से नहीं। स्टेटर इंपिडेंस जीरो, तो यहां पर ध्यान देना है टी एफ एल बराबर में one upon omega S V one square क्या हो जाएगा R two dash by S का स्क्वायर प्लस में एक्स टू डैश का square into R two dash by S. बेटा ये जो रेजिस्टेंस है, आर टू मतलब रोटर का रजिस्टर है टू स्टेटर साइड, ये रिएक्टेंस है, ये टी एफ एल है। यहां पर बेटा एस टी मैक्स आता है, एस टी मैक्स के लिए होता है R two dash by X two dash, और कई जगह पर सिर्फ R two by X two लिखा है, ये भी बात सही है। यहीं से बेटा हमें मिलता है टी मैक्सिमम। टी मैक्सिमम का मतलब हो जाता है one upon omega S V one square और टू एक्स टू डैश। बेटा याद रखिए टी मैक्सिमम कभी भी, बेटा याद रखिएगा टी मैक्सिमम कभी भी रोटर के रेजिस्टेंस पर निर्भर नहीं करता। ये तीन फॉर्मूले डायरेक्टली टिक लगाने को आते हैं, ये तीन फॉर्मूला डायरेक्टली बेटा टिक लगाने को हर एक एग्जाम में फंसते रहे हैं, कोई ना कोई कोई ना कोई सवाल कहीं ना कहीं टकराता रहा। तो ये कहानी है हमारी जब स्टेटर का इंपिडेंस बेटा हमने जीरो कहा है।
राइट। अब देखिए आगे बढ़ेंगे, बड़ा ही जरूरी हो जाता है, बहुत ही जरूरी है कि टी मैक्सिमम और टी एफ एल, यहीं पर देख लीजिए कि टी एफ एल हो या फिर टी मैक्सिमम हो, दोनों ही जो मिले हैं V1 के प्रोपोर्शनल मिले हैं। एक पॉइंट ये भी याद रखिए, सप्लाई वोल्टेज के प्रोपोर्शनल में देखने को दोनों ही पॉइंट हमें मिले हैं। अच्छा जी, फिर देखिए आगे बढ़िएगा, दो चीजें और बेटा नोट करिएगा। टी एफ एल पेपर में आता है, टी एफ एल अपॉन में टी मैक्सिमम का रेशियो, जिसे आप लिखते हो two S S T max, two S X T max upon में एस स्क्वायर प्लस में एस टी मैक्स का स्क्वायर। बेटा ये हो गया आपका यहां पर फॉर्मूला। ये फॉर्मूला भी बिल्कुल टॉर्क से रिलेटेड, कहां से देखो कहानी कहां से आई है, इसमें ये चेन बनाते हुए चलना है, ये यहां से बनता है। अच्छा फिर आगे बढ़िएगा, T start, T start upon में टी मैक्सिमम जो आता है ये आता है two S T max, two S T max upon में वन प्लस में एस टी मैक्स का स्क्वायर। बेटा ये फॉर्मूला भी आपके लिए बहुत ही कीमती फॉर्मूला होता है, ये यहां से आता है, ये यहां से चलता है। ओके, फिर देखिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सर और क्या कहानी है, तो देखिएगा और क्या क्या कहानी है, ज्यादा बन गई है ना। चलिए अब आगे बढ़िएगा, हम चलते हैं करेक्टरिस्टिक्स की तरफ। बेटा characteristics one of the most important है। यहां से जब हम करेक्टरिस्टिक्स देखते हैं तो समझ लीजिएगा करेक्टरिस्टिक्स की कहानी है। देखिए ये आपको बताना चाहूंगा, ये होता है टॉर्क। यहां पर एक पॉइंट हमने लिया है, ये है एनएस, एन इस तरफ को बढ़ता है बेटा और स्लिप इस तरफ को बढ़ता है। ये होता है एस बराबर वन और ये होता है यहां इस पॉइंट पर ले लिया हमने एस बराबर टू। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो जब हम करेक्टरिस्टिक्स ड्रॉ करते हैं ये कहलाता है टी मैक्सिमम। क्या कहलाता है? टी मैक्सिमम। बिल्कुल सही बात है सर। देखिए ये कहलाता है बेटा लोड टॉर्क। अच्छा बिल्कुल सही। तो याद रखिएगा ये कहलाता है यहां normal operating point, normally stable operating point, stable operating point, normal stable operating point. और बेटा इस रीजन में जब नॉर्मली INDUCTION MOTOR रन करता है तो टॉर्क होता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्लिप। कमाल कर दिए बेटा इस चीज ने, कहां, यहां। और शुरुआत में होता है torque inversely proportional to slip. Very very important topic, very very important concept. फिर ध्यान से देखिएगा कि टी मैक्स के, टी मैक्स का कोई मतलब नहीं है are to से बेटा। तो यहां पर समझ लीजिएगा ये जो ये रीजन है ये कहलाता है स्टार्टिंग। देखो किस तरीके से हम लिखेंगे, ये रीजन कहलाता है स्टार्टिंग रीजन, ये वाला स्टार्टिंग रीजन बेटा, ये रीजन कहलाता है, ये रीजन नॉर्मल ऑपरेटिंग रीजन। बोलो बाबा केदारनाथ की जय। नॉर्मल ऑपरेटिंग रीजन कहलाता है बेटा ये। ओके, नॉर्मल ऑपरेटिंग रीजन हमारा जब स्लिप कम होती है, और ये रीजन बेटा एस बराबर वन से ज्यादा प्यारे बच्चों कहलाता है ब्रेकिंग रीजन। क्या कहलाता है? ब्रेकिंग रीजन कहलाता है। क्या कहलाता है बेटा? ब्रेकिंग रीजन कहलाता है। तो ये बनती है करेक्टरिस्टिक्स, अलग अलग तरह की करेक्टरिस्टिक्स। आपको जबरदस्ती के दस चित्र नहीं खींचने, अगर किसी बच्चे को ये आता है तो वो एग्जाम में बिल्कुल गलती नहीं करेगा, ना ही एग्जाम में किसी तरह की कोई मिस्टेक करने वाला है। ठीक है, फिर देखिएगा हम एक और चीज पढ़कर चलते हैं, इसी में ध्यान देना है, दो शब्द आते हैं देखिए, और इनमें जरूरी होता है करवलिंग। बेटा ऑब्जेक्टिव सीधे पूछता है किसके कारण होता है, ये होता है सेवंथ स्पेस हार्मोनिक्स के कारण, सेवंथ स्पेस हार्मोनिक्स के कारण होता है। ओके सर, और इसी में अगर हम बेटा बनाने लग जाए कि क्या है भाई हार्मोनिक्स का मामला, तो ध्यान से देखिएगा, हार्मोनिक्स का मामला हम कहेंगे कि जब रिजल्टेंट टॉर्क हम लिखेंगे ये, जब रिजल्टेंट टॉर्क ये क्या कहलाता है, ये है बीमारी करवलिंग। लोड के टॉर्क से कम हो जाएगी तो ये बीमारी कहलाती है करवलिंग। क्या कहेंगे? करवलिंग किसके कारण आएगा? सेवंथ स्पेस हार्मोनिक्स के कारण आएगा। और कहां चलेगा? फॉरवर्ड डायरेक्शन में देखने को मिलता है। क्या कहेंगे बेटा? फॉरवर्ड डायरेक्शन में देखने को मिलता है। अच्छा जी, बिल्कुल सही बात। और यहां पर INDUCTION में आपको बताना चाहूंगा स्पेस का जो ऑर्डर है हार्मोनिक्स का, वो होता है six N plus minus one. हाँ जी, बढ़िया हो गया। ठीक है, क्या टिक लगाने को आ सकता है? Six N plus minus one आपको टिक लगाने को आ सकता है। फिर देखिएगा पॉइंट को समझिएगा जो न्यूमेरिकल है। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे, देखिए स्टार्टर कॉन्सेप्ट से क्या है बेटा। हाँ जी सर, स्टार्टर कॉन्सेप्ट को भी बता दीजिए। तो बेटा देखिए टी स्टार्ट अपॉन में टी एफ एल बराबर में क्या सूत्र बनता है, आई स्टार्ट अपॉन में आई एफ एल का स्क्वायर इनटू एस एफ एल, ये यहां से सूत्र बनता है। इसी को जब आप डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर की चर्चा करते हो तो यही सूत्र आपका हो जाता है T start upon T F L और I short circuit current upon I F L का स्क्वायर इंटू एस एफ एल, यही सूत्र बन जाता है। प्यारे बच्चों, जब ये स्टार डेल्टा की बात होती है, स्टार डेल्टा स्टार्टर, तो यही सूत्र बन जाता है T start upon T F L बराबर में one by three I short circuit upon में आई एफ एल का स्क्वायर इंटू एस एफ एल। बेटा यही चित्र डायरेक्टली बन जाता है। तो स्टार डेल्टा में आपको बताना चाहूंगा जो टॉर्क है T star to T delta, बेटा टॉर्क भी वन बाई थ्री देखने को मिलता है। एंड प्यारे बच्चों, यहां पर आपको जो करंट देखने को मिलता है, करंट भी I star to I delta आपको वन बाई थ्री ही देखने को मिलता है। ये इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली पूछता है एग्जामिनर, डायरेक्टली पूछता है भाई। इसके बाद चलेंगे देखिए ऑटो ट्रांसफार्मर, इसके बाद चलिएगा ऑटो ट्रांसफार्मर की कहानी पर। ऑटो ट्रांसफार्मर की कहानी पर जब हम चलते हैं तो ध्यान से देखिए, हमें देखने को मिलता है सिर्फ क्या चीज बदलेगा। देखो टी स्टार्ट अपॉन में टी एफ एल बराबर में बेटा X square I I S C by I F L का स्क्वायर इंटू एस एफ एल। बेटा एक्स कुछ और नहीं है प्यारे बच्चों, टैपिंग पॉइंट है, कुछ और नहीं है, टैपिंग पॉइंट है। देखिए डायरेक्ट ऑनलाइन ये ऑब्जेक्टिव है छोटे मोटर के लिए पांच हॉर्स पावर पंद्रह बीस के लिए लगभग बेटा इस्तेमाल कर लेते हैं प्रभु की दया से हम ये, और ऑटो ट्रांसफार्मर को ज्यादा के लिए यानी कि अबाउ ट्वेंटी हॉर्स पावर हम इस्तेमाल कर लेते हैं। ये हो जाती है स्टार्टर से बेटा रिलेट करते हुए हमारे लिए खास बिंदु। क्या बिंदु है ये? एक से बढ़कर एक बिंदु आपके सामने बेटा लिखे गए हैं, एक से बढ़कर एक बिंदु आपके सामने। ये किससे संबंधित है? स्टार्टर से रिलेटेड संबंध रखते हैं। ठीक है, अब आपको कहना चाहूंगा एक और बड़ी ही खास और जबरदस्त चीज आपको देखने को मिलती है, थ्री फेज INDUCTION MOTOR। ऐसे ही हर मशीन को उठाइए, ऑपरेशन करिए बेटा। काहे का अपना ड्रामा लगा रखा है कि अब, अब ये करो वो करो, जब एग्जाम नजदीक होता है तो ये स्ट्रेटजी आप लोगों की होनी चाहिए। नेक्स्ट आगे बढ़िएगा। <coughs> <coughs> देखिए एक होता है हमारा no load test. No load test के दौरान में ध्यान दीजिएगा जो एस का मान है वो जीरो लिया जाता है, मतलब नो लोड टेस्ट में जो एस का मान है वो बहुत कम लिया जाता है। चलिए कम ही लिख देते हैं, नो लोड टेस्ट में जो एस का मान है बहुत कम होता है, वेरी लो। और जनरली लो नो लोड टेस्ट में ये नापता है आयरन लॉसेस को, किसे? आयरन लॉसेस प्लस में मैकेनिकली लॉसेस को, प्लस में मैकेनिकल लॉसेस को। फिर याद ये भी होना चाहिए बेटा, जब हम टेस्टिंग की बात कर रहे हैं तो एक होता है शॉर्ट सर्किट टेस्ट, क्या कहते हैं? शॉर्ट सर्किट टेस्ट बेटा एस बराबर होता है वन, और ये नापता है शॉर्ट सर्किट टेस्ट, कुछ और नहीं बेटा, कॉपर लॉस देता है। क्या देता है? कॉपर लॉस। तो ये इंपॉर्टेंट चीजें आपकी टेस्टिंग से हो जाती है, राइट ना। ये कहां से इंपॉर्टेंट चीजें हैं सर? ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं बेटा आपकी टेस्टिंग से रिलेटेड। तो ये भी आपने फाइनल कर लिया, बना के देखने की काहे की जरूरत है भाई। ये किसकी तरह है? नो लोड टेस्ट आपका open circuit test of a transformer. और बेटा जब शॉर्ट सर्किट टेस्ट की बात करेंगे एस बराबर वन पर, जिसे हम लोग शॉर्ट सर्किट टेस्ट की बात हो, हो रही है, इसी को हम ब्लॉक्ड रोटर के नाम से भी तो जानते हैं। ब्लॉक्ड रोटर भी यही कहलाता है, ब्लॉक्ड रोटर भी यही कहलाता है। देखिए आपको अब एक चीज और बना के दिखा दूं, याद रखिएगा ये होता है, यहां से सवाल पूछता है। एक होती है स्टेटर बॉडी, बेटा रिलेटिव स्पीड बिल्कुल धमाका रखो करके जीरो आरपीएम। एक होता है बेटा स्टेटर फ्लक्स, एक होता है स्टेटर फ्लक्स जो चलता है एनएस स्पीड पर। एक होता है बेटा रोटर फ्लक्स, एक होता है रोटर फ्लक्स जो चलता है एनएस स्पीड पर, और एक होता है रोटर बेटा जो चलता है एन स्पीड पर। रिलेटिव स्पीड अलग अलग समय पर अलग अलग ऑब्जेक्टिव के साथ बेटा पूछी जाती रही है। क्या स्टेटर बॉडी और स्टेटर फ्लक्स के बीच में पूछा तो stator body zero, stator flux NS, तो घटाना ही तो है। रोटर फ्लक्स स्टेटर फ्लक्स के बीच में पूछा तो जीरो। अरे यहां तक देखिए जरा।
हाँ जी, हाँ जी बेटा, यहां तक देखिए जरा। तो ये क्या है? ead online classes के द्वारा भैया, हमारे द्वारा, बाई फोटो भी तो खींचेंगे इसका। बताइए बेटा, कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम यहां तक किसी भी एक सिंगल स्टूडेंट को कोई भी प्रॉब्लम अगर होगा तो वो टू बी फ्रैंक बिल्कुल बताएं। ठीक है, इस तरीके से अपना स्टडी करना है। ये बेटा इंपॉर्टेंट चीजें हैं। देखो मैंने आइडिया दिया आपको कि इस तरीके से हमें ये सेशन, इस तरीके से हमें फायदा करता है बेटा एग्जाम के समय पर। जो कीमती चीजें हैं, जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं, वो सब आपके सामने हैं, ये सब आपके सामने है। क्या टॉर्क, जब आर ये स्टेटर इंपिडेंस जब जीरो हो जाता है तो ये फॉर्मूला वैलिड होते हैं, क्योंकि आरटीएच का मान जीरो रख देते हैं, एक्सटीएच का मान जीरो रख देते हैं। ओके, तो इस तरीके से बेटा लेकर चलना है हमें, इन सेशन को इस तरीके से डिजाइन करना है। तो अच्छे से अपना जबरदस्त तरीके से पढ़ के आओ एकदम बिंदास, और फिर देखिएगा कि कैसे मैं आप लोगों को कितने कम पॉइंट में आपको पूरी ELECTRICAL का रिवीजन लगवाता हूं। Thank you and all the best. और स्टूडेंट।